तो अब हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे indicators, okay, the indicators of health, indicators of indicators of health, ठीक है। नंबर वन इंडिकेटर्स क्या है देखिए, राइज इन लाइफ एक्सपेक्टेंसी, ठीक है, rise in rise in life expectancy. तो यहाँ पे एक डेटा दिया है कि life expectancy at birth has increased in male from thirty two three two point five years in nineteen fifty to fifty one to sixty two point five years in two thousand three two thousand four. तो देखो नाइनटीन फिफ्टी नाइनटीन फिफ्टी फिफ्टी वन में आपका जो लाइफ एक्सपेक्टेंसी था एट बर्थ वो था थर्टी टू पॉइंट फाइव, जो कि नाइनटीन जो कि टू थाउजेंड थ्री में जब हम लोग आ रहे हैं हम लोग को क्या दिखाई दे रहा है कि लाइफ एक्सपेक्टेंसी बढ़ के हो गया है sixty two point sixty two point three years, ठीक है। In case of male life expectancy increase from thirty one point seven to sixty three point nine years. तो नाइनटीन फिफ्टी में वुमेन लाइफ एक्सपेक्टेंसी था thirty one point thirty one point seven, whereas जब हम लोग टू थाउजेंड थ्री फोर में आते हैं तो ये कितना हो गया है वुमेन का sixty three point nine years, ठीक है, sixty three point nine years male का। It reveals the improvement of quantity and quality of health service in India. तो ये जो डेटा हमें दिखाई दे रहा है, इस डेटा से हमें हमें क्या पता चल रहा है कि इंडिया में दोनों साइड में, क्वांटिटी में एंड क्वालिटी में, दोनों साइड में, हेल्थ का दोनों साइड में, क्वांटिटी एंड क्वालिटी दोनों साइड में ही इम्प्रूव हुआ है, ठीक है। हेल्थ सर्विस बहुत ही इम्प्रूव हुआ है, quality of health service and quantity of health service in India. Next point, fall in death rate, fall in fall in death rate. तो फॉल इन डेथ रेट में क्या बोला, देखिए there is a considerable fall in death rate from 27.4% per thousand. तो नाइनटीन नाइनटीन फिफ्टी फिफ्टी वन में पर थाउजेंड में डेथ रेट कितना था, twenty seven point four, twenty seven point four percent per thousand, हज़ार में twenty seven point four percent आपका मर जाता था, ठीक है। जो कि टू थाउजेंड फाइव सिक्स में जब हम लोग आ रहे हैं, टू थाउजेंड फाइव सिक्स में ये रेट कितना हो रहा है, सेवन पॉइंट फाइव परसेंट, पर थाउजेंड, ठीक है। तो ये फॉल इन डेथ रेट दिखाई दे रहा है और ये राइज इन बर्थ रेट आपका दिखाई दे रहा है, live in, rise in life expectancy हो रहा है यहाँ पे। फर्स्ट पॉइंट में क्या दिखाई दे रहा है, life, rise in life expectancy, and यहाँ पे क्या हो रहा है, fall in death rate. Third point देखिए, देखो थर्ड पॉइंट में दे रहा है कि decline, decline in, decline in infant, infant mortality, decline in infant mortality. तो देखो यहाँ पे, अ, दे, दे, बोल रहा है कि infant mortality rate has again decline in India from 115 infant per thousand live birth in 1961। तो 1961 में, 1961 में इन्फेंट डेथ कितना था, इन्फेंट मॉर्टेलिटी कितना था, 115, 115 डेथ पर थाउजेंड। अगर हज़ार बच्चा जन्म लेता है तो उसमें 115 आपका मर जाता था इन 1961 में, ठीक है। जो कि, अ, हम लोग जब 2005, जब हम लोग 2005-6 में आ रहे हैं तो वो घट के कितना हो गया, 57 पर थाउजेंड लाइव बर्थ। पर थाउजेंड लाइव बर्थ में, पर थाउजेंड लाइव बर्थ, अगर थाउजेंड बर्थ हो रहा है तो वहाँ पे कितना, वहाँ पे डेथ हो रहा है, 57। तो 61 में कितना था, 115, 2005-6 में कितना आ रहा है, 57, ठीक है। So this is the third point. Fourth point में बोल रहा है कि expansion in physical provision of health service, expansion in physical provision, expansion in physical provision of health service. Over the years, India has built up a vast health infrastructure and manpower at different levels. तो, अ, ओवर द इयर्स हम लोग क्या देख रहे हैं कि इंडिया बिल्ड अप किया in health infrastructure and man power, different, different level, rural level हो या सेमी रूरल लेवल हो, अर्बन हो, सेमी अर्बन एरियाज में हम लोग क्या देख चुके हैं कि हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत इंप्रूव हुआ है और मैन पावर भी आपका इसमें इन्वॉल्व हो गया है। At the village level a variety of hospitals have been set up by the government. तो गवर्नमेंट ने क्या किया है, बहुत सारे आपका प्लान्स किया है, उस प्लान्स के हिसाब से उसने बहुत सारे हॉस्पिटल भी सेटअप किया है रूरल एरिया में।
ठीक है, इन रूरल एरिया में बहुत सारा हॉस्पिटल के भी आपका सेटअप हुआ है through government. India also has a large number of hospitals run by voluntary agencies and the private sectors. तो इंडिया में बहुत सारा ऐसा हॉस्पिटल्स भी है जो एन जी ओज भी कोई, अदर कोई N G Os that means voluntary agencies या कोई प्राइवेट सेक्टर आपका, वो रन कर रहा है, मतलब चला रहा है। ठीक है, प्राइवेट सेक्टर भी चला रहा है और N G Os that means voluntary agencies भी ऐसा है जो आपका बहुत सारे हॉस्पिटल्स को चला रहा है। Since independence there has been a significant expansion in the physical provision of health services. तो हमें एक सिग्निफिकेंट एक्सपेंशन दिखाई दे रहा है physical provision of health services में। नाइनटीन फिफ्टी, 1950 से लेके 2005 तक या 2005-6 तक हम लोग क्या देख रहे हैं कि एक बहुत बड़ा फिजिकल एक्सपेंशन हुआ है, मतलब बहुत सारे हॉस्पिटल्स, मेडिकल कॉलेज, ये इसका एक बहुत सारा एक्सपेंशन हुआ है। The number of hospitals and dispensaries increased from 9,202 to 32,156। तो अगर हम लोग 1950 से 2005-6 को कंपेयर करेंगे तो यहाँ पे आपका हॉस्पिटल्स एंड डिस्पेंसरीज था 9,209, जो आपका बढ़ के 2005 में आ रहा है 32,156। ठीक है, नर्सिंग पर्सनल पहले कितना था 18,054, जो कि बढ़ के हो गया है fourteen lakh, fourteen lakh eighty one thousand two hundred seventy. ठीक है, डॉक्टर सबका पहले कितना था 61,800, जो कि अभी आपका है six lakh, six lakh sixty thousand eight hundred ten. तो मैं ये टू थाउजेंड फाइव का डेटा, डेटा का हिसाब से मैं बोल रहा हूँ। Expansion of health infrastructure has resulted in the eradication of deadly disease like smallpox, Guinea worms and the near eradication of polio and leprosy. तो ये health इंफ्रास्ट्रक्चर का एक्सपेंशन के कारण ही आज हम लोग क्या देख रहे हैं कि हमारे देश से बहुत सारा डेडली डिजीज़ जो स्मॉल पॉक्स बोलते हैं या चिकन गुनिया बोलते हैं या गुनिया वॉर्म्स जिसको हम लोग बोलते हैं, ये सब हम लोग एकदम इराडिकेट कर चु-, कर चुके हैं। मतलब इसको हम लोग बाहर, अ, इसको हम लोग बाहर खदेड़ चुके हैं या एकदम पूरा मार चुके हैं इस ऐसे वायरस बैक्टीरिया को। एंड पोलियो एंड लेप्रोसी जैसे जो बीमारी था पहले, इसको भी हम लोग एकदम खदेड़ चुके हैं। तो ये किसके कारण हो गया है? ये आपका एक्सपेंशन ऑफ health के कारण हो गया, health इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्डअप होने के कारण ये सब आपका संभव हुआ है। तो ये सब आपका पॉइंट्स था, राइज इन लाइफ एक्सपेक्टेंसी, ठीक है, fall in death rate, decline in infant mortality rate, ठीक है, expansion in physical provisions of health service, ये सब पॉइंट्स था आपका जो आपका जो आपका शो कर रहा है कि यहाँ पे आपका देश का health स्टेटस कैसा है, आपका देश का health में क्या-क्या चीज़ है जो इम्प्रूव हुआ है, ये आपका डिक्लाइन हुआ है। ठीक है, तो एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि आपका एग्जाम में आ सकता है। नेक्स्ट में हम लोग डिस्कस करेंगे एक दूसरा टॉपिक health से रिलेटेड।